हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, वरक्कम, अभिवादन के जो भी शब्द आप सभी को प्रिय लगे उन्हीं शब्दों में आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। सर्दियों का मौसम आ गया है और अभी hairfall से सभी लोग परेशान हैं। कोई एक आध लोग ही होंगे जिनका hairfall नहीं हो रहा हो। तो इस hairfall से बचने के लिए मैं एक बहुत ही इफ़ेक्टिव होममेड ऑनियन ऑयल लेके आई हूँ। मार्केट का ख़रीदा हुआ ऑनियन ऑयल तो आप बहुत बार लगा चुके होंगे, एक बार ये घर में खुद से तैयार किया हुआ ऑनियन ऑयल लगा करके देखिए, आपके बालों का झड़ना ये निन्यानवे परसेंट तक कम कर देगा।
मैं ये रेमेडी अभी वन मंथ से लगा रही हूँ। मेरे बालों में इसका बहुत ही अच्छा असर हुआ है और मेरे बाल झड़ना एकदम रुक गए हैं और नए छोटे छोटे बाल भी निकल रहे हैं।
मैंने एकदम डार्क लाल ऑनियन लिया था, उसे मैंने एकदम अच्छे से कद्दूकस करके ले लिया है। अगर आपके पास लाल प्याज एकदम नहीं है तो आपके पास जो भी प्याज है वही आप ले लीजिए और उसे कद्दूकस करके ऐसे ही ले लीजिए। और अब मैं एक कॉटन का कपड़ा ले रही हूँ। आपके पास जो भी सूती कपड़ा है आप उसे ले लीजिए और उसमें सारे प्याज को ऐसे ही डाल लीजिए। और अब इसका हम जूस निकाल लेंगे। तो अब मैं एक बाउल ले रही हूँ, छोटा सा कटोरा, और इस कटोरी में मैं सारा प्याज का जूस निकाल लूँगी। तो ये देखिए एकदम अच्छे से सारा जूस निकल रहा है। आप इसे चाहे तो छन्नी से भी छान सकते हैं, लेकिन उसमें प्याज का हल्का हल्का टुकड़ा गिरेगा तो वो हमारे बाल में रह जाएगा लगाने पे। तो ये कपड़े से निकाला है मैंने, तो देखिए एकदम जूस निकला है। मैंने सारे ऑनियन के जूस को निकाल लिया है बाउल में और अब मैं ले लूँगी एक दूसरा बाउल और इसमें हम सारा अपना इंग्रेडिएंट मिला लेंगे। तो अब इसमें मैं सबसे पहले डाल दूँगी यही ऑनियन का जूस, यानी कि प्याज का रस जो हमने निकाल करके रखा है। और अब इसमें मैं डाल दूँगी कैस्टर ऑयल। तो ये कैस्टर ऑयल है, अगर आपको नॉर्मल दुकान में ये नहीं मिले तो आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। मैंने इसे ऑनलाइन ही मंगाया था। ये बहुत पावरफुल है हमारे बालों के लिए, बहुत इफ़ेक्टिव है। हाँ, अगर इसे हम ऐसे ही लगाएंगे और हमारे बाल कमज़ोर हैं तो ये हमारे बालों को और तोड़ सकता है, इसीलिए इसे हमें ऐसे ही नहीं लगाना है। अगर आपका बाल बहुत मजबूत है तो आप डायरेक्ट ही कैस्टर ऑयल लगा सकते हैं। और अगर आपके बाल बहुत कमज़ोर और सेंसिटिव हैं तो आपको ये वाला ऑयल ऐसे कतई नहीं यूज़ करना है, यानी कि कभी भी यूज़ ऐसे नहीं करना है आपको। तो इसमें मैं मिला रही हूँ स्वीट आलमंड ऑयल, यानी कि रोगन बादाम का तेल। तो ये ऑयल मैं पूरे एक चम्मच भर करके इसमें डाल दूँगी, ताकि हमने जो दो पावरफुल ऑयल इसमें मिलाया है, एक हमने प्याज का रस मिलाया है और दूसरा हमने कैस्टर ऑयल मिलाया है, वो दोनों बहुत ही हार्ड हैं और बहुत पावरफुल हैं। तो उसमें ये स्वीट आलमंड ऑयल मिला देंगे तो ये ऑयल हमारा एकदम परफेक्ट बन जाएगा। और अब हम इसे एकदम बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है। तो ये देखिए ऐसी कंसिस्टेंसी में आने तक हमें इसे एकदम अच्छे से मिक्स करते रहना है। और अब मैं बता देती हूँ कि आपको ये ऑयल कब और कैसे लगाना है। तो आप सप्ताह में जितनी बार भी अपना हेड वॉश करते हैं उतनी बार आप ये ऑयल लगा सकते हैं।
तो इसमें मैं डाल रही हूँ एक कॉटन और इस कॉटन की सहायता से आपको अपने बालों के जड़ों में लगाना है। पहले तो आप इसका पैच टेस्ट ले लीजिएगा और आप एक जगह हल्का सा लगा करके देख लीजिएगा। अगर आपके बाल टूटे नहीं और ये ऑयल आपके बालों में सूट कर गया तो आप इसे अपना यूज़ कर सकते हैं। आप इसे डायरेक्ट मत लगा लीजिएगा। सबके बाल एक जैसे नहीं होते हैं, किन्हीं के बालों में सूट करेगा तो किन्हीं के बालों में ये सूट नहीं भी कर सकता है। तो आप इसे पहले हल्का सा एक जगह लगा करके ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो इसे हम कॉटन की सहायता से अपने बालों का मांग निकाल के और उसमें टिप डिप करके लगा लेंगे और इसे हमें अपने पूरे बालों के जड़ों में लगाना है, क्योंकि जड़ों से ही हमारे बाल को पोषण मिलता है। तो हमें पहले जड़ का इलाज करना है। और इसे आप तीन से चार घंटों के लिए बालों में रहने दीजिए और उसके बाद आप अपना हेड वॉश कर लीजिए।
एक बार मैं फिर से बता देती हूँ कि इसमें मैंने क्या क्या चीज़ कितने मात्रा में दिया है। तो मैंने प्याज का रस आधा चम्मच दिया है और आधा चम्मच ही मैंने कैस्टर ऑयल दिया है और एक चम्मच भर करके मैंने इसमें दिया है रोगन बादाम सिरिन।
और दोस्तों, ये वीडियो आपको ज़रा सा भी इंफॉर्मेटिव लगा हो और इससे आपने ज़रा सा भी कुछ भी सीखा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा और साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।